तो के भोकने से हाथी कभी नहीं रुखता यह बेईमान पत्रकार है दलाल पत्रकार हैं गुलाम पत्रकार हैं वो कुछ भी कहें कौन सब्सक्राइब काम है गुलामी करना और वह गुलामी करेंगे तल्वे चाटेंगे यह बेहन नहीं हो सकता आप बिलकुल निश्चिंत रहें क्यों के जहासाराम की जहां से कौन दिखाएगा फिर और अपना विरोध दर्ज कराना हमारा जन्म सिद अधिकार है समयदान में अधिकार है उसकी अनुसार कर रहे हैं जिस तरह से देखने जा रहे हैं तो और जगह से पर तस्वीर आपना जाते हैं यह सरकार को एक संदेज हैं कि किसान 6 महीने से सड़कों पर पढ़ा है अपनी मांगों को लेकर सरकार सुनती नहीं है तो यह विरोध करने का अपनों तरीका सांति पूर्वक विरोध है क्यों तो यह कौन सा देश का राजा है कि उसकी परजा सड़क पर पढ़ी है च्छै महीने से भारत का किसान सड़कों पर है और वो महलों में बैठा है किसान की बात नहीं सुन रहा तो बात नहीं करोगे तो कैसे हल निकलेगा अरे यह सारा देश ही काला कर दिया इसने देश को बचाना है तो यह देश का एक सांती पूर्वक विरोध करने का हम लोगों का एक तरीका है और क्या करें सांती पूर्वक विरोध में यही तो होता है सरकार को दिखाना चाते हैं कि हिंदुस्तान का किसान दुखी है और उसकी बात क्यों नहीं सुन रहे हैं तो वो नहीं सुन रही है तो हमें तो करना है और किसान ये ठान करके बैठा है कि बिल वापसी नहीं होगी तो घर वापसी नहीं होगी और इसका किसान हर सूरत में जबाब देगा अरे उसको से एक सहाई पहुतने से दर्द हो गया आप लोगों को उसकी एक तस्वीर पे अगर किसान ने सहाई पहुत दी तो आप लोगों को दर्द हो गया सरकार के दर्द हो गया और 471 किसान इसादोलन में सहीद हो गए उसका दर्द नहीं है वो हमारे परिवार के लोग चले गए और किसकी वज़े से इस सरकार की नाकामी की वज़े से उसका दर्द नहीं है देश में तरही तरही माम मची हुई है हवा नहीं है ऑक्सीजन नहीं है दवाई नहीं है होस्पीटल नहीं है उसको नहीं देख रहे हो दर्द होता है जिसके परिवार के लोग गए हैं, उनको कितना दर्द होगा? अगर किसानों के साथ है, तो छै महीने से किसान पढ़ा है, बात क्यों नहीं कर दोगा है? किसान के क्यों बात नहीं मान रहे हैं? किसान आदमी रखें, तो आप लोगों को प्रोब्लम थोड़े बढ़ जाएं, तो प्रोब्लम तो पहले आप सरकार से पूछ के आए, कितने आदमी बादर पर रखने हैं और कितने नहीं? हमारे लिए भीड़ी कट्टा करना सही नहीं है, और ये सरकारे अपने लिए चुनाओर रेली करें, कुछ भी करें, वो सब इनके लिए अच्छा है, तब करोना नहीं हो था. और बताईए बॉडर पर किसी किसान को करोना हुआ है क्या? देखे, कुत्तों के भोकने से हाती कभी नहीं रुकता, ये बेइमान पत्रकार हैं, दलाल पत्रकार हैं, गुलाम पत्रकार हैं, वो कुछ भी कहें. कौन दखते दिखा रहा हैं? अमेनिस्टीम मीडिया का काम है गुलामी करना, और वो गुलामी करेंगे, तलवे चाटेंगे. ये बेहन नहीं हो सकता, आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, क्यों? कि जहासाराम की जहां से कौन दिखाएगा फिर? वो कैसे प्रोपगेंडा फैलाएगा? आईटी सेल किस चीज़ पर बीजेपी की आईटी सेल किस चीज़ से अपना परचार करेगी? तो ये सब अफवा है, और ये एक चाल है, किस तरीके से टुईटर को और फैस्बुक को दबाओ में लेके अपना परचार कराया जाए, अपनी गुलामियत कराया जाए, लेकिन वो करेंगे नहीं क्योंकि वो विदेसी हैं. किसान जहां चाहेगा, महा सरकार को जुका देगा, और उसका पहला उधारन सरकार बंगाल में दे के आए, किसान बंगाल में दे के आए हैं. कौने सरकार करें बताइए, किसी के चांटा मारा हो, बता किसे के चांटा मारा हो, किसी को कुछ कहा हो? तो किसान ने कौन से का चाटा मारा बता किसान पिटे किसान ही तो पिटे किसान किस के चाटा मारा बता वो कोई एक पुलिस वाला नहीं पिटा इट के रोड़े पुलिस वालों के हाथ में लठी पुलिस वालों के हाथ में किसान पर कोई लठी नहीं कोई इट का रोड़ा नहीं है कि हमारे कौन से नेता ने कहीं लट बजा दो हमारे नेता उने तो यह कही है कि वो तुम्हें मारेंगे पिटेंगे जेल भेज़ेंगे आपको हाथ नि उठाना बताईए हमारे नेता ने कौन से ने कही है आपको छे महीने हो गए लगातार बेटेंगे आज आपने तो वो सूर्से प्रोड़ूस भी दिया इसका अपने कानून नहीं बनाएगी यह तब तक चलेगा और तुम छे महीने च्छे महीने करते हो अरे पहला अंदोलन सरदार भगत सिंग के चाचा जी ने अजीस सिंग जी ने लड़ा था वो 90 दिन चला था फिर आजादी का अंदोलन हुआ था वो 90 साल चला था तो अभी तो छे महने हुए और आज तो वो दिन हुआ है जिस दिन हमारे नेता पहले दिन अवाज लगाई तोज तो आज तो वे शे मैने पूरे हुए हैं आपके राशन तो आ गया दूसरा अगले एक साल का फेर आगया कि पसल नहीं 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 पसल तो निया रासन अगर फिर चावल के आजएग़्या आ जाएगा फिर घ्रवाजाएगा अरे छे मैंने ने चाहे 2024 भी आए बिल वापसी होगी तो किसान की घर वापसी होगी अरे 2024 छोड़ 2024 कर ले अगली सरकार आवेगी वो देखेगी जब तक बिल वापसी से नहीं किसान नहीं जा रहा कानून से और जो सरकार कानून नहीं बदलेगी तो उस सरकार को सीर पर बठा के रखेंगे जैसे सरकार बना दीती है ऐसे सरकार अटा भी देंगे